What's up guys, welcome to UttuSrk TV, the Bong guy from Tripura. Guys, बहुत लोगों के मन में सवाल आता होगा कि बिल्डिंग में ब्रिक और कंस्ट्रक्शन में AAC मतलब autoclaved aerated concrete block better है या फिर रेड ब्रिक ही सही है। तो ये वीडियो पूरा देखने के बाद आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा कि कौन किससे बेटर है in terms of practical construction. Guys, market में नया नया एक AAC block आया है जिसका नाम है ब्रिकोलाइट। तो इस video में मैं ब्रिकोलाइट एंड रेड ब्रिक का कंपैरिजन करूंगा in terms of efficiency and cost. तो वीडियो को पूरा जरूर देखना एंड अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। रेड ब्रिक में जो रॉ मटेरियल यूज होता है वो है टॉप सॉइल, मतलब क्ले यूज होता है बेसिकली, और वाटर यूज होता है और उसको फायर के साथ बर्न किया जाता है, आग के साथ बर्न किया जाता है। एंड ब्रिकोलाइट में जो रॉ मटेरियल्स यूज होता है वो है सीमेंट, सैंड, लाइम मतलब calcium oxide, gypsum, water, fly ash and aerated compound use होता है जो एल्यूमिनियम पाउडर है। तो प्रोडक्शन के प्रोसेस के कारण रेड ब्रिक जो है वो इको फ्रेंडली नहीं है, क्योंकि जब इसको फायर के साथ बर्न किया जाता है तो स्मोक रिलीज होता है और ब्रिकोलाइट में रॉ मटेरियल्स को बर्न नहीं किया जाता है, इसलिए स्मोक रिलीज नहीं होता है, जो कि इको फ्रेंडली है। और साइज जो है वो रेड ब्रिक का साइज है 250 बाई 125 बाई 75 mm, जो इंच में बोलूँगा तो 10 inch by 5 inch by 3 inch. और ब्रिकोलाइट आपको बहुत सारे वेरिएंट में मिल जाता है। दो वेरिएंट जो बेटर है मेरे हिसाब से, वो एक है 600 बाई 100 बाई 200 मतलब 24 inch by 4 inch by 8 inch, and दूसरा है 600 बाई 200 सॉरी और दूसरा है 600 बाई 75 बाई 200 mm मतलब 24 inch by 3 inch by 8 inch. अब डेंसिटी देख लेते हैं। डेंसिटी मतलब डेड लोड, जो बिल्डिंग के ऊपर जो लोड आता है ब्रिक के कारण, ब्रिक वर्क के कारण, जो रेड ब्रिक बिल्डिंग के ऊपर लोड देता है वो है 1600 टू 1750 kg पर क्यूबिक मीटर, जो कि ब्रिकोलाइट का 250% है, मतलब ब्रिकोलाइट से 2.5 गुना ज़्यादा है। और ब्रिकोलाइट जो बिल्डिंग के ऊपर लोड देता है वो है 550 टू 650 kg पर क्यूबिक मीटर, जो कि रेड ब्रिक का ओनली 35% है। तो ये ब्रिकोलाइट बिल्डिंग को बहुत ही लाइट वेट बनाता है in comparison with red brick. Red brick building का वेट इंक्रीज कर देता है, लेकिन ब्रिकोलाइट बिल्डिंग का वेट डिक्रीज कर देता है कॉन्सिडरेबली। अब यहाँ पर आता है स्ट्रेंथ का मामला, जो कि ब्रिकोलाइट के लिए एक ड्रॉबैक बन जाता है। मतलब अब ब्रिकोलाइट बिल्डिंग में लगाओगे तो ब्रिकोलाइट का जो स्ट्रेंथ है वो है only 30,000 to 45,000 ton पर क्यूबिक मीटर।
लेकिन रेड ब्रिक का है 40,000 to 75,000 ton पर क्यूबिक मीटर। तो स्ट्रेंथ के मामले में रेड ब्रिक थोड़ा सा ऊपर है Brikolite से। पहले हम बाकी चीज देख लेते हैं, फिर इसका जो कंक्लूजन है वो निकालेंगे कि Brikolite यूज करना ठीक है या रेड ब्रिक यूज करना ठीक है। फायर रेजिस्टेंस देखेंगे तो रेड ब्रिक ओनली 2 आवर्स है रेड ब्रिक का, लेकिन Brikolite का है 5 आवर्स। मतलब बिल्डिंग में आग लग जाए सडनली तो रेड ब्रिक 2 आवर्स रेजिस्ट करेगा, लेकिन Brikolite 5 आवर्स तक रेजिस्ट करेगा उस आग को। अब थर्मल इंसुलेशन देखेंगे तो थर्मल इंसुलेशन रेड ब्रिक का कम है, मतलब रेड ब्रिक के साथ आप वॉल कंस्ट्रक्ट करेंगे तो जो रूम है रूम में टेम्परेचर ज़्यादा होगा, लेकिन Brikolite के साथ वो प्रॉब्लम नहीं है। थर्मल इंसुलेशन Brikolite का बहुत ही अच्छा है। Construction time red brick का ज़्यादा है एंड Brikolite का कम है। फॉर एग्जाम्पल मैं 10 फीट बाई 10 फीट एक वॉल ले लेता हूँ जिसको जो हमको कंस्ट्रक्ट करना है, तो वो वॉल कंस्ट्रक्ट करने में रेड ब्रिक के साथ आपको 2 लेबर लगेगा, लेकिन Brikolite के साथ आपको सिर्फ 1 लेबर लगेगा। और एक दो चीज मैं बोल देता हूँ Brikolite के बारे में। Brikolite के साथ आप ब्रिक वर्क करोगे तो 10 to 15% cement consumption आपका कम हो जाएगा, क्योंकि इसमें ब्रिक वर्क में जॉइंट कम होगा, क्योंकि Brikolite का साइज है 2 फीट और रेड ब्रिक का साइज है सिर्फ 10 इंच, मतलब 250 mm। तो इसमें Brikolite में जॉइंट कम आएगा, इसलिए सीमेंट कम कम लगेगा, 10 to 15% कम हो जाएगा आपका सीमेंट कंजप्शन। और प्लास्टरिंग में भी आपको मटेरियल्स कम लगेगा। Brikolite के साथ प्लास्टरिंग में मटेरियल्स क्यों कम लगेगा? क्योंकि ये वॉल को एक यूनिफॉर्म शेप एंड टेक्सचर देता है एंड इवन सर्विस प्रोवाइड करता है, तो इसलिए खुरदरापन कम होता है, तो इसलिए प्लास्टरिंग के टाइम मटेरियल्स कम लगेगा, तो प्लास्टरिंग का कॉस्ट भी आपका डिक्रीज हो जाएगा। और एक चीज, आप Brikolite के साथ वॉल कंस्ट्रक्ट करोगे तो आपका जो कारपेट एरिया है वो भी 2 to 3% increase हो जाता है। कैसे मैं बताता हूँ। मान लो कि आपको एक रूम कंस्ट्रक्ट करना है जिसका प्लिंथ एरिया है 12 फीट बाई 12 फीट, तो इसमें आप अगर वॉल कंस्ट्रक्ट करोगे तो रेड ब्रिक के साथ करोगे तो आपको जो फ्लोर एरिया है तो फ्लोर एरिया आपको मिलेगा सिर्फ 11 feet 6 inch by 11 feet 6 inch. 12 feet decrease होके हो जाएगा 11 feet 6 inch by 11 feet 6 inch. लेकिन अगर आप Brikolite के साथ कंस्ट्रक्ट करोगे तो वही फ्लोर एरिया हो जाएगा 12 फीट से डिक्रीज होके होगा 11 feet 7 inch by 11 feet 7 inch. Price of one Brikolite AAC block is rupees 96, जिसका साइज है 600 by 100 by 200, and the price of one red brick is rupees 12.5 to rupees 13, जिसका साइज है 250 by 125 by 75 mm। For example आपको 10 फीट बाई 10 फीट का एक वॉल कंस्ट्रक्ट करना है, तो चलिए देखते हैं 10 feet by 10 feet wall construction करने के लिए Brikolite एंड रेड ब्रिक का डिफरेंस क्या है in terms of construction cost. 10 feet by 10 feet मतलब 3 मीटर बाई 3 मीटर ब्रिक वर्क के लिए Brikolite AAC block चाहिए 62 piece and 62 piece AAC block का प्राइस है ₹5952 एंड मोटर का कॉस्ट आएगा अप्रोक्सीमेटली ₹500। लेबर एक चाहिए, जैसे कि पहले मैंने बताया, तो लेबर कॉस्ट 400, तो टोटल कॉस्ट है ₹6852। एंड रेड ब्रिक के साथ कंस्ट्रक्ट करेंगे तो ब्रिक लगेगा 395 नोज, जिसका प्राइस है 4938। मोटर का कॉस्ट आएगा अप्रोक्सीमेटली ₹750। लेबर दो चाहिए तो कॉस्ट आएगा ₹800 एंड टोटल कॉस्ट आएगा ₹6488। अब देखते हैं प्लास्टरिंग में क्या खर्चा आता है। अगर 10 फीट बाई 10 फीट वॉल का बोथ साइड प्लास्टर करेंगे हम, तो प्लास्टरिंग में Brikolite के साथ खर्चा आएगा ₹1700 अप्रोक्सीमेटली एंड रेड ब्रिक के साथ खर्चा आएगा ₹2500 अप्रोक्सीमेटली। तो प्लास्टरिंग को भी इंक्लूड कर देते हैं तो टोटल कॉस्ट आएगा Brikolite के साथ ₹8552 एंड रेड ब्रिक के साथ ₹8988 for 10 feet by 10 feet brick work. Guys, Brikolite का सिर्फ एक ही ड्रॉबैक है, इसका जो स्ट्रेंथ है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, वो रेड ब्रिक से कम है। बाकी सारे चीज़ों में रेड ब्रिक से बेटर है। लेकिन एक बात यहाँ पर ध्यान रखना ज़रूरी है कि आरसीसी कंस्ट्रक्शन में ब्रिक वर्क के ऊपर लोड कम आता है, लोड बियरिंग कंस्ट्रक्शन में ब्रिक वर्क के ऊपर लोड ज़्यादा आता है। तो मेरा सजेशन लेंगे, अगर मुझे सजेशन देना है तो मैं बोलूँगा कि आरसीसी कंस्ट्रक्शन में आप Brikolite यूज़ करें ग्राउंड फ्लोर को छोड़कर। ग्राउंड फ्लोर को छोड़कर ऊपर जितने भी फ्लोर्स है सारे फ्लोर्स में आप Brikolite यूज करें। लोड बियरिंग कंस्ट्रक्शन में आप Brikolite यूज ना करें, जो ट्रेडिशनल रेड ब्रिक है वही यूज करें। तो आरसीसी कंस्ट्रक्शन में आप Brikolite यूज करेंगे तो वही बेटर रहेगा, लेकिन ग्राउंड फ्लोर को आप छोड़ देंगे। तो इससे क्या होगा, आपका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी थोड़ा रिड्यूस हो जाएगा, दिखने में भी अच्छा लगेगा और आपको कारपेट एरिया भी थोड़ा बहुत ज़्यादा मिल जाएगा। Thank you guys for watching this video till the end.